हेलो मित्रों, जय माता दी। मित्रों, आज का ज्योतिष का कार्यक्रम बहुत ही खास रहने वाला है, क्योंकि आज हम आपको बताने वाले हैं कि आपके घर के इस कमरे में तीन देवी देवता विराजमान हैं। जी हाँ मित्रों, अगले 24 घंटों के दौरान यानी कि मित्रों कल के दिन यह तीन गलतियाँ भूल से भी मत करना, भूल से भी भूल मत करना, वरना यह तीन देवी देवता आपसे क्रोधित हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, जान लीजिए यह तीन देवी देवता आखिर कौन हैं, आखिर क्यों आपके घर में रहते हैं और आपको आखिर क्या देना चाहते हैं, आपको क्या बड़ा सरप्राइज मिलने वाला है। अगर यह देवी देवता आपसे प्रसन्न हो जाए तो आपकी ज़िंदगी में आपको वह सब कुछ मिलेगा दोस्तों जिसका सपना आप देखा करते हैं। जी हाँ दोस्तों, चाहे करोड़ों अरबों रुपए हों या फिर बंगला हो, गाड़ी हो, चाहे दौलत हो या फिर दोस्तों हर क्षेत्र में संतान की प्राप्ति करना हो, चाहे प्यार को पाना हो या दुनिया में अपना परचम लहराना हो, सब कुछ आपको अवश्य ही प्राप्त होगा। जी हाँ दोस्तों, अगर यह तीन देवी देवता आपसे खुश हो जाएं, जी हाँ मित्रों, बहुत ही ज़रूरी संदेश लाया हूँ और यह संदेश भगवान जी ने, श्री राम जी ने भेजे हैं और इसे आप ज़रूर देखिएगा। आज का यह ज्योतिष का कार्यक्रम बहुत ही खास रहने वाला है। आप किसी और वीडियो को देखें या ना देखें, इस वीडियो को ज़रूर अंत तक देखें, क्योंकि आज का यह ज्योतिष का कार्यक्रम आपके लिए बहुत बड़ी, बहुत नई खुशखबरी को देने वाला है। जो जो बातें हम आपको बताने जा रहे हैं दोस्तों, यकीन मानिए ये सारी बातें आपके लिए बहुत ही रामबाण साबित होगा। और साथ में दोस्तों, जानकारी के लिए आपको यह भी बता दें कि यह तीन देवी देवता आपके प्राण की भी रक्षा करते आ रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, आपके साथ साथ आपके पूरे परिवार का रक्षा करते आ रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, आपके दुश्मनों से आपको बचा रहे हैं ये तीन देवी देवता जो कि ऑलरेडी आपके घर में मौजूद हैं। लेकिन दोस्तों, आपको अभी तक इसके बारे में कुछ भी पता नहीं है, इसलिए समय रहते जान लीजिए कि आखिर तीन देवी देवता कौन हैं जो आपके घर में रहते हैं, आपके कमरे में रहते हैं और वही आपको बताना चाहेंगे। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना कि तीन देवी देवता आपके घर में मौजूद हैं और इस त्यौहार में आपको हर संकटों से बचाते आ रहे हैं। आखिर क्यों बचाते हैं, आपको दोस्तों बताएंगे सारी महत्वपूर्ण जानकारी आज के इस वीडियो में। बस आप इस वीडियो को स्किप करने की गलती मत कीजिए और शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिए। दोस्तों, आने वाला 24 घंटा आपके जीवन काल में बहुत बड़ा परिवर्तन लेकर आने वाला है और यह परिवर्तन कुछ इस प्रकार से होगा कि इसके बारे में आपने पहले कभी कल्पना भी नहीं की होगी। जी हाँ दोस्तों, आपको बहुत बड़ी धन लाभ होने वाली है। और दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दें, यह धन लाभ आपको यह तीन देवी देवता ही करवाने वाले हैं। और इसी के साथ दोस्तों, यह समय आपको सावधान भी रहना होगा, क्योंकि अगर आप यह समय सावधान नहीं रहेंगे तो इसका फायदा आपके दुश्मन लोग उठा सकते हैं, इसलिए सावधान रहना भी बहुत ही ज़रूरी है। तो आखिर दोस्तों, आपको इसमें क्या करना चाहिए, किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और किन गलतियों को आपके जीवन काल में नहीं दोहरानी चाहिए तथा आखिर क्या करें जिससे यह तीन देवी देवता आपसे प्रसन्न हो जाएं। और हाँ, यह कौन सी गलतियां हैं जो आपको कभी भी नहीं करनी है, उन सभी के बारे में आपको हम आज बताने वाले हैं। बस इस वीडियो को आधे अधूरे में छोड़ने की गलती मत कीजिए और हमारे साथ शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर बने रहिएगा, क्योंकि दोस्तों आज के इस वीडियो में हम यह भी जानेंगे कि आखिर आपके भाग्य में कितना पैसा लिखा हुआ है। और हाँ दोस्तों, यह तीन देवी देवता के आशीर्वाद से दुखों का नामो निशान मिट जाएगा, क्योंकि आपकी ज़िंदगी में 24 घंटे के भीतर होगा बहुत बड़ा चमत्कार। जी हाँ मित्रों, आपका दुश्मन तरसेगा आपकी तरक्की को देखकर। दोस्तों, यह संदेश आपकी पूरी ज़िंदगी बदल कर रख देगी, क्योंकि आपकी ज़िंदगी को संवार कर रख देगी। ये सारी बातें 100% सच्ची बातें हैं, मजाक बिल्कुल भी मत समझिएगा, क्योंकि उल्टी गिनती भी शुरू हो चुकी है और आने वाले 24 घंटे के अंदर आपके जीवन काल में बहुत बड़ा धमाका होगा। दोस्तों, आप आपके जीवन काल में खुशियों का नदियां बहेंगी। दोस्तों, आज का ज्योतिष का कार्यक्रम बहुत इम्पोर्टेंट रहने वाला है। आप सभी दर्शकों का पुनः हार्दिक अभिनंदन करता हूं आज के इस सबसे महत्वपूर्ण वीडियो में। दोस्तों, जानकारी के लिए आपको हम बताना चाहेंगे कि अब यह तीन देवी देवता के आशीर्वाद से आपका भाग्य बदलने वाला है। दोस्तों, प्रभु श्री राम जी तथा संकट मोचन हनुमान जी की कृपा से और हाँ, देवों के देव महादेव जी के आशीर्वाद से आपके सारे काम बनने वाले हैं। यह तीन देवी देवता का विशेष कृपा को प्राप्त होने वाली हैं और इन्हें क्या आशीर्वाद से आपका नाम अब गांव मोहल्ले में गूंजने वाला है। जी हाँ दोस्तों, तथा यह समय भगवान महादेव जी की परिस्थितियों महादेव जी की कृपा भी आपको प्राप्त होंगी और कुछ बाहरी अनुबंध भी आपके काम को गति प्रदान करेंगे। लेकिन कर्मचारियों की गतिविधियों पर भी नज़र रखने की जरूरत होगी। नौकरी में आप अपने टारगेट को आसानी से हासिल कर लेंगे। अधिकारी आपके काम से खुश रहेंगे तथा परिवारजनों का आपसे सामंजस्य रहने से घर में उचित व्यवस्था बनी रहेगी। परिवार के संग घूमने का प्लान बना सकते हैं। साथ में ही दोस्तों आपको बता दें कि जिन लोगों से आप जुड़े हैं वे अपनी मर्जी के अनुसार आपसी व्यवहार रखते हैं। यह बात समझ आएगी, आपकी कमजोरी को आपके खिलाफ इस्तेमाल किया जा सकता है। फिलहाल बाहरी लोगों से थोड़ी दूरी बनाए रखें, स्वभाव में सुधार करने की कोशिश करें तथा आज के दिन परिवार और दोस्तों के साथ बीतेगा, लाभकारी संपर्क होगा। घर के रखरखाव की योजनाओं पर चर्चा हो सकती है। आध्यात्मिक परिश्रम और थकान से चिड़चिड़ापन हो सकता है। जितना हो सके उधार लेने से बचें। व्यापार के लिए कड़ी मेहनत करने की आवश्यकता है तथा पिछले कुछ समय से विशेष जो विशेष कार्य को लेकर आप प्रयास कर रहे थे, आज उसके बेहतर परिणाम सामने आ सकते हैं। युवा लोग अपने भविष्य को लेकर सजग रहें तथा अपनी दबी हुई प्रतिभा को उभारने, इससे आपको कोई भी खास निर्णय लेने में सहजता होगी तथा अपने क्रोध और आवेश में आने से बचें। नकारात्मक गतिविधियों और विचारों को अपने ऊपर हावी न होने दें। वहीं भाई बहन से भी संबंध को मधुर बनाकर रखने की आवश्यकता है। किसी तरह की अनबन होने की आशंका लग रही है। बड़े बुजुर्गों के मार्गदर्शन में समस्याएं सुलझेंगी तथा कारोबारी गतिविधियों में सकारात्मक बदलाव आएगा। आपकी योजनाएं व कार्य क्षमता बिजनेस में एक नई गति प्रदान करेंगी। आज आप मार्केटिंग संबंधी कार्यों में अधिक ध्यान लगाएं। नौकरी में मन मुताबिक जिम्मेदारी मिल सकती है। लव पारिवारिक वातावरण खुशहाल बना रहेगा, खुशनुमा बना रहेगा। जीवन साथी का योगदान घर के वातावरण में सकारात्मक ऊर्जा बनाकर रखना होगा तथा शांति के लिए किसी दान पुण्य के काम में सहभागिता करें। आपके घर से जुड़ा निवेश फायदेमंद रहेगा। घर के किसी सदस्य के व्यवहार की वजह से आप परेशान रह सकते हैं। आपको उनसे बात करने की जरूरत है। प्यार के सकारात्मक संकेत आपको मिलेंगे। सहकर्मियों और वरिष्ठों के पूरे सहयोग के चलते दफ्तर में काम तेज रफ्तार पकड़ लेगा तथा सामाजिक और पारिवारिक गतिविधियों में आपका योगदान रहेगा और लोग आपकी बातों को महत्व देने लगेंगे। फाइनेंस संबंधी गतिविधियों में सुधार आएगा और आपके मन में अनुकूल परिणाम भी मिलेंगे। घर में वास्तु संबंधी नियमों का पालन करना आपके लिए बेहद ही जरूरत रहेगी।
आपके जीवन की हर प्रकार की परेशानी का समाधान होने वाला है। फाइनेंस संबंधी गतिविधियों में सुधार आएगा और आपके मन अनुकूल परिणाम भी मिलेंगे। मित्रों, इस समय कुछ न कुछ व्यक्तिगत समस्याएं बनी रहेंगी। किसी भी विपरीत परिस्थिति में अपना आत्मविश्वास बनाए रखें। विदेश जाने के लिए प्रयासरत लोगों को कागजी कार्रवाई में कुछ व्यवधान आने की संभावना है। यह समय बहुत ही शांति से व्यतीत करने का है। आवेश में आने से बचें और हाँ, कारोबार में कुछ नया करने का मन बनेगा। जल्दी ही इसके अच्छे नतीजे भी मिलेंगे। सरकारी मामलों में किसी भी तरह की जल्दबाजी न करें। अनुभवी लोगों का मार्गदर्शन जरूर लें। नौकरी पेशे वाले लोगों को टारगेट हासिल करने में भरपूर मेहनत करनी होगी। लव लाइफ, दाम्पत्य संबंधों में मधुरता रहेगी। कोई यात्रा का प्रोग्राम भी बनेगा और वहीं विपरीत लिंगी मित्र से मुलाकात होगी। माँ को प्रफुल्लित करने वाले हैं और आपके जीवन की विभिन्न प्रकार की समस्याएं सफल होंगी। आपको अपने डाइट पर भी ध्यान देने होंगे। आर्थिक स्थितियां महत्वपूर्ण रहेंगी। आप बहुत बेहतरीन कार्य कर सकते हैं और पूजा पाठ में आपका मन बना रहेगा। मित्रों, आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां विंध्यवासिनी।